नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो नाइन्थ क्लास की पुस्तक है उसमें राजनीति विज्ञान से संबंधित चैप्टर था स्थानीय स्वशासन। तो इसका फर्स्ट पार्ट जो है इस चैप्टर का एक वीडियो बन गया था, अब इसके आगे हम बात करेंगे। तो हम पढ़ रहे थे स्थानीय स्वशासन, जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए और खास करके जो REET का एग्जाम है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये चैप्टर शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन का जवाब आपको देना है कि लूनी की उस सहायक नदी का नाम बताइए जिसका उद्गम सोर्स अरावली की पहाड़ियां नहीं है। क्वेश्चन फिर से सुनिएगा, लूनी की उस सहायक नदी का नाम बताइए जिसका उद्गम सोर्स यानी उद्गम स्रोत जो है वो अरावली की पहाड़ियां नहीं है। तो इसका जवाब कमेंट करके आपको बताना है। तो ये वाला तो हमने पढ़ लिया था इसमें, तो यहां से हमें पढ़ना था ग्राम पंचायत का बजट और कर प्रस्ताव। तो ग्राम सभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक बटा दस से अधिक सदस्यों या पंचायत समिति या जिला परिषद या राज्य सरकार द्वारा अपेक्षित किए जाने पर ग्राम सभा की बैठक अपेक्षा किए जाने के पंद्रह दिवस के भीतर बुलाई जाएगी। तो बैठक के लिए एक बटा दस सदस्य, इसको आप क्या कह सकते हो, कोरम या गणपूर्ति, कि जैसे कोई भी बैठक होनी है तो उसके लिए कम से कम इतने सदस्य होने आवश्यक हैं। तो ग्राम सभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक बटा दस से अधिक सदस्यों, तो ये आवश्यक है। तो इतने से ज्यादा सदस्य या पंचायत समिति या जिला परिषद या राज्य सरकार द्वारा जब भी अपेक्षा की जाएगी तो ग्राम सभा की बैठक बुलाई जाएगी पंद्रह दिवस के भीतर भीतर, जब बुलाने का प्रस्ताव किया जाएगा कि हाँ बैठक बुलाई जाएगी। उसके बाद है कि संबंधित पंचायत समिति का विकास अधिकारी या उसके द्वारा निर्देशित व्यक्ति ग्राम सभा की सभी बैठकों में उपस्थित होगा। पंचायत सचिव बैठकों का कार्य वर्त लिखेगा, जिसे बैठक की समाप्ति पर पढ़कर सुनाया जाएगा। वह उपस्थित ग्राम सभा के सदस्यों द्वारा अनुमोदित और हस्ताक्षरित किया जाएगा। इस अधिनियम के अनुसार सौंपे गए विषयों से संबंधित कोई संकल्प बैठक में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के बहुमत से पारित होने चाहिए। ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए ग्राम सभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो ये पॉइंट है इसमें। तो इसमें जो पंचायत सचिव हैं वो बैठकों का कार्यवर्त यानी जो भी पूरी रूपरेखा है उसकी वो लिखेगा। बैठक की समाप्ति के बाद जो है उसको पढ़ करके सुनाया जाएगा और जो ग्राम सभा के सदस्य हैं वो उसको अनुमोदित और हस्ताक्षरित करेंगे, यानी उसको पहले कहेंगे यस या ओके है और फिर उस पर हस्ताक्षर कर दिया जाएगा और बहुमत से है ये पारित होना चाहिए। ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होती है? ग्राम सभा के लिए। तो आगे हम ग्राम पंचायत पढ़ने वाले हैं अब।
राज्य सरकार की अधिसूचना के माध्यम से गाँव और गांवों के समूह से बने प्रत्येक पंचायत सर्किल के लिए एक ग्राम पंचायत होती है। अभी जैसे पंचायत वगैरह के वे भी थे चुनाव। ग्राम पंचायत को ग्राम सभा की कार्यकारी समिति भी कहा जा सकता है। प्रत्येक ग्राम पंचायत एक निगमित निकाय की तरह काम करेगी जिसका शाश्वत उत्तराधिकार और सामान्य मुहर होगी। तो ये हो गया। देखिए इसमें प्रत्येक ग्राम पंचायत एक निगमित निकाय की तरह काम करेगी। अब आप इसको निगमित निकाय का मतलब क्या है? निकाय का मतलब तो हो गया कोई संस्था या बॉडी, और निगमित का मतलब क्या है? यानी सरकार के द्वारा जैसे कोई एक ऐसी संस्था या आप कह सकते हो कोई ऐसी कंपनी जो सरकार के द्वारा विधिक रूप से बनाई गई हो, जिसकी अपनी मोहर हो, उसके उत्तराधिकार हो, उसका जो है कुछ अधिकार हो, तो इस तरह की जो संस्था होती है उसको निगमित निकाय कहा जाता है, जो सरकार की ओर से एक विधिक संस्था होती है। तो ग्राम पंचायत भी एक विधिक संस्था ही है। तो प्रत्येक ग्राम पंचायत एक निगमित निकाय की तरह काम करेगी, यानी सरकार की एक उस संस्था के रूप में कार्य करेगी जिसके खुद के अधिकार होंगे, खुद की मोहर होगी। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार राज्य में तीन हजार तक की जनसंख्या वाली पंचायत में एक सरपंच और नौ वार्ड पंच होते हैं। तो राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 के अनुसार राज्य में तीन हजार तक की जनसंख्या वाली पंचायत में एक सरपंच और नौ वार्ड पंच होंगे। तीन हजार से अधिक जनसंख्या पर अतिरिक्त प्रत्येक हजार अथवा उसके अंश पर दो अतिरिक्त वार्ड पंच होते हैं। अब तीन हजार से ज्यादा संख्या हो तो फिर वहाँ प्रत्येक हजार या उसके अंश पर दो अतिरिक्त वार्ड पंच होंगे। यदि किसी ग्राम पंचायत की जनसंख्या छियालीस सौ है तो इसमें तेरह वार्ड पंच व एक सरपंच होगा। प्रत्येक ग्राम पंचायत के लिए एक सरपंच और ग्राम पंचायत के प्रत्येक वार्ड के लिए एक वार्ड पंच को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है। पंच व सरपंच का चुनाव वही व्यक्ति लड़ सकता है जिसकी आयु 21 वर्ष से कम न हो तथा उस पंचायत क्षेत्र का पंजीकृत मतदाता हो। तो पंच व सरपंच का चुनाव वही व्यक्ति लड़ सकता है जिसकी आयु 21 वर्ष या इससे अधिक हो और उस पंचायत क्षेत्र का पंजीकृत मतदाता होना चाहिए। ग्राम पंचायत का कार्यकाल पंचायत समिति और जिला परिषद की भांति पाँच वर्ष रखा गया है। राजस्थान में इस समय कुल निन्यानवे सौ ग्राम पंचायतें हैं। ग्राम पंचायतों में प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा भरे जाने वाले स्थान में अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग के लिए नियमानुसार स्थान चक्रानुक्रम के आधार पर आरक्षित होंगे। महिलाओं के लिए स्थान का आरक्षण वर्गवार पचास परसेंट होगा, तो महिलाओं को पचास परसेंट इसमें आरक्षण दिया गया है। और वैसे कुछ बेसिक सी चीजें हैं, कौन चुनाव लड़ सकता है, कितनी आयु होनी चाहिए, पंच या सरपंच के लिए जो न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, इक्कीस वर्ष। वोट देने के लिए कितनी होनी चाहिए, अठारह वर्ष न्यूनतम, और पंच या सरपंच का चुनाव लड़ने के लिए इक्कीस वर्ष।
स्थायी पंचायत समिति स्थायी समिति पंचायत के काम में मदद करने वाली एक संरचना है। राजस्थान में ग्राम पंचायत की स्थायी समितियों में प्रशासनिक और स्थापना, वित्त और कराधान, विकास और उत्पादन कार्यक्रम, शिक्षा और सामाजिक सेवा व सामाजिक न्याय इत्यादि विषयों से संबंधित समितियाँ होती हैं। इन स्थायी समितियों का गठन इस प्रकार किया जाता है कि ग्राम पंचायत के प्रत्येक निर्वाचन प्रतिनिधि को कम से कम एक समिति में स्थान ज़रूर मिले। तो ये राजस्थान की ये स्थायी समितियाँ हैं ग्राम पंचायत की, ये हमेशा फिक्स रहती हैं। तो जो निर्वाचित प्रतिनिधि हैं, उनको कम से कम एक समिति में स्थान ज़रूर मिले। तो जो स्थायी समिति है, वो पंचायत के काम में मदद करने वाली एक संरचना है। तो ये अलग अलग जो है, ये स्थायी समितियों में है ये। कोई प्रशासनिक से संबंधित है, कोई वित्त से संबंधित होगी, कोई विकास से संबंधित है, कोई शिक्षा से संबंधित है। कोई पंचायत अपने कार्य निष्पादन के लिए जितनी बार आवश्यक हो, उतनी बार बैठक कर सकती है, किंतु पंद्रह दिन में कम से कम एक बार पंचायत के निर्धारित स्थान पर बैठक बुलाया जाना आवश्यक है। तो कोई पंचायत अपने कार्य निष्पादन के लिए जितनी बार आवश्यक हो, उतनी बार बैठक कर सकती है, किंतु पंद्रह दिन में कम से कम एक बार पंचायत के निर्धारित स्थान पर बैठक बुलाया जाना आवश्यक है। बैठकों में गण पूर्ति हेतु तो कुल सदस्यों की एक तिहाई संख्या निर्धारित की गई है। तो जो बैठक है उसमें गण पूर्ति के लिए कम से कम कितनी सदस्य संख्या चाहिए? एक तिहाई सदस्य। वो ऊपर जो आया था वहाँ एक बटा दस वाला जो अभी ऊपर था, वो एक बटा दस जो है गणपूर्ति जो थी, वो ग्राम पंचायत की बैठक जो ग्राम सभा है, उस ग्राम सभा की बैठक को बुलाने के लिए जो सदस्य है, अब जैसे सौ सदस्य हैं और ग्राम सभा के सदस्य मान लीजिए सौ है और उनको बैठक बुलानी है तो कम से कम एक बटा से एक बटा दस से अधिक सदस्यों के द्वारा वो प्रस्ताव किया जाएगा कि हाँ बैठक बुलाई जाए। तो वो गणपूर्ति अलग है। वो बैठक को बुलाने के लिए ग्राम सभा के एक बटा दस सदस्य होने चाहिए न्यूनतम, जो ग्राम सभा की बैठक के लिए था। लेकिन यहाँ जो बैठक है तो बैठक में गणपूर्ति है तो कुल सदस्यों की एक तिहाई संख्या निर्धारित की गई है। पंचायत की बैठकों की अध्यक्षता सरपंच और उसकी अनुपस्थिति में उप सरपंच और दोनों की अनुपस्थिति में सदस्य अपने में से ही किसी एक को अध्यक्षता के लिए निर्वाचित करेंगे। पंचायत की बैठक में सभी निर्णय उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के बहुमत से किए जाते हैं। तो बैठकों की अध्यक्षता कौन करेगा? सरपंच करेगा। सरपंच अगर नहीं है, अनुपस्थित है तो उप सरपंच करेगा। दोनों ही अनुपस्थित हों तो अपने में से किसी एक सदस्य को वो अध्यक्ष निर्वाचित कर देंगे।
बैठक की अध्यक्षता कर रहे सरपंच या उप सरपंचों को मतों के बराबर होने की स्थिति में निर्णायक मत देने का अधिकार है। ग्राम पंचायत के सरपंच और उप सरपंच को पद ग्रहण करने के दो वर्ष बाद ही अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने का प्रावधान है। यह अविश्वास प्रस्ताव निर्वाचित सदस्यों के तीन चौथाई बहुमत से पारित होना चाहिए। तो ग्राम पंचायत के जो सरपंच और उप सरपंच को पद ग्रहण के दो वर्ष बाद में अविश्वास प्रस्ताव से हटाया जा सकता है। और जो निर्वाचित सदस्य हैं, तीन चौथाई बहुमत से पारित हो जाए तो फिर वो उनको हटाया जा सकता है। अब है ग्राम पंचायत के कार्य। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रथम अनुसूची में ग्राम पंचायत के लिए निर्धारित कार्यों का संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। देखिए, ये जो भाषा इन्होंने यहाँ इस्तेमाल की है, जो ऊपर अभी हम पढ़ रहे हैं, इन्होंने एज it is जो इस एक्ट की लैंग्वेज है, ये पूरी तरह से जो हिंदी के अंदर उसका जो अनुवाद है एक्ट का, तो पूरी तरह से डिटो इन्होंने यहाँ छाप दिया है उसको। एक्ट है उसकी पूरी तरह से ये टू कॉपी यहाँ है। साधारण कार्य, ग्राम पंचायत अपने क्षेत्र के विकास के लिए वार्षिक योजना और वार्षिक बजट तैयार करेगी। साथ ही प्राकृतिक आपदा में सहायता, लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना और गाँव की आवश्यक जो सांख्यिकी तैयार करने संबंधी कार्य करेगी। तो ये तो साधारण कार्यों में आते हैं, जैसे वार्षिक योजना अपने क्षेत्र के लिए तैयार करना, वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता करना, सांख्यिकी से मतलब है गणना से संबंधित, लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, जैसे मान लीजिए किसी ने कोई अब खेत की बाढ़ है उसकी और जो सार्वजनिक स्थान है वो अपनी बाढ़ को आगे ले जाकर के यहाँ बना दिया उसने, तो लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, कोई भी सार्वजनिक संपत्ति पर अगर अतिक्रमण कर रहा है, सार्वजनिक भूमि है उस पर अतिक्रमण कर रहा है, तो उसको हटाने का कार्य। प्रशासनिक कार्य, ग्राम पंचायत द्वारा पंचायत क्षेत्र में परिसरों का संख्याकन, जनगणना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए विवरण, केंद्रीय और राज्य सरकार प्रदत्त सहायता के सही उपयोग के लिए सक्षम प्रणाली, सर्वेक्षण, खलियानों और चारागाहों, सामुदायिक भूमि पर नियंत्रण, बेरोजगारी के आंकड़े, जन्म मृत्यु, विवाह पंजीयन, पंचायत अभिलेख इत्यादि विषयों का प्रशासनिक कार्य किया जाता है। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव कार्यों में आते हैं कि जो पंचायत क्षेत्र के परिसर हैं उनका संख्याकन, जनगणना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए विवरण, केंद्रीय और राज्य सरकार प्रदत्त सहायता के सही उपयोग के लिए जो भी इनकी केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से सहायता मिलती है उसका सही उपयोग के लिए सक्षम प्रणाली, सर्वेक्षण और ये सामुदायिक चारागाह भूमि इन पर नियंत्रण, बेरोजगारी के आंकड़े, ये जन्म मृत्यु विवाह पंजीयन, ये सब आंकड़े हैं, ये सब किसमें आते हैं? प्रशासनिक कार्यों में। उसके बाद में आते हैं अन्य कार्य।
ग्राम पंचायत द्वारा कृषि विस्तार सहित कृषि और बागवानी विकास, पशुपालन, डेयरी, कुक्कुट पालन, मत्स्य पालन, सामाजिक और फार्म वानिकी, लघु वन उपज, ईंधन चारा, लघु सिंचाई, खादी, ग्रामीण कुटीर उद्योग, ग्रामीण आवासन, पेयजल, सड़कें, ग्रामीण विद्युतीकरण, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, प्राथमिक व प्रौढ़ व अनौपचारिक शिक्षा तथा पुस्तकालय, सांस्कृतिक क्रियाकलाप व बाजार मेले, ग्रामीण स्वच्छता व लोक स्वास्थ्य व परिवार कल्याण, महिला व बाल विकास, कमजोर वर्गों का कल्याण, लोक वितरण व्यवस्था, सामुदायिक संपत्तियों, धर्मशालाओं, पोखरों मतलब तालाब वगैरह, पार्किंग, बूचड़खानों, लोक उद्यान, खेल मैदान का निर्माण, रख रखाव, शराब की दुकानों का विनियमन इत्यादि विषयों से संबंधित कार्य किए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ग्राम पंचायत के जो जमीनी स्तर पर कार्य हैं, वो सब किसके द्वारा किए जाते हैं? ग्राम पंचायत के द्वारा। तो ये सब कार्य ग्राम पंचायत के हैं। इसके बाद में आता है पंचायत समिति। पंचायती राज की त्रिस्तरीय संरचना का मध्यवर्ती सोपान पंचायत समिति कहलाता है। मध्यवर्ती सोपान, अब ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ सकता है वो कि पंचायती राज की त्रिस्तरीय संरचना का मध्यवर्ती सोपान है तो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर क्या होगा? पंचायत समिति। राजस्थान में पंचायत समिति सहित सभी पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल पाँच वर्ष है। वर्तमान में राजस्थान में ये दो सौ पिचानवे पंचायत समितियाँ कार्यशील है। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार राज्य सरकार ज़िले के भीतर किसी भी स्थानीय क्षेत्र को एक खंड के रूप में घोषित कर सकेगी, यानी एक ब्लॉक के रूप में, और जिसके लिए एक पंचायत समिति होगी। तो इससे जो लास्ट जो क्लास थी हमारी आठवीं क्लास वाली, तो आठवीं क्लास के अंदर जो पॉलिटी वाले में हमने स्थानीय स्वशासन जो पहले पढ़े हैं, तो बेसिक चीजें आप सब उनमें पढ़ चुके हैं कि किस प्रकार से निर्माण होता है। तो एक पंचायत समिति के अधिकार में कई ग्राम पंचायतें आती हैं। वो पूरा चित्र बना के दिया हुआ था कि जैसे ये पूरा जिला परिषद, फिर इससे निम्न स्तर पे जो है पंचायत समिति। अब उस पंचायत समिति के अंतर्गत एक क्षेत्र में ये बड़ा क्षेत्र है, एक पंचायत समिति होगी और इसमें कई ग्राम पंचायतें आएगी, और एक जिला परिषद में कई पंचायत समितियाँ आती हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा स्थानीय स्वशासन है। प्रत्येक पंचायत समिति एक निगमित निकाय होगी जिसका शाश्वत उत्तराधिकार और एक सामान्य मुहर होगी। प्रत्येक पंचायत समिति में निम्नलिखित सदस्य होंगे। प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य, पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले सभी विधानसभा सदस्य, पंचायत समिति क्षेत्र की सभी ग्राम पंचायतों के सरपंच। तो ये इसके सदस्य होते हैं।
तो पंचायत समिति में जैसे मान लीजिए एक पंचायत समिति में पाँच ग्राम पंचायतें आई, तो उन सभी ग्राम पंचायतों के जो सरपंच होंगे वो इसके सदस्य हैं पंचायत समिति के। उस पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले जो विधानसभा सदस्य हैं, जो भी एमएलए हैं, विधायक, वो इसके सदस्य हैं। और प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन सदस्य जो पंचायत समिति के सदस्य स्वयं निर्वाचित हुए हैं उस क्षेत्र से, तो वो सब इसमें आते हैं। तो ये तीन जो हैं वो इस कैटेगरी में शामिल होते हैं। अधिनियम के अनुसार एक लाख तक की जनसंख्या वाली पंचायत समिति क्षेत्र में पंद्रह निर्वाचन क्षेत्र और इससे अधिक प्रत्येक पंद्रह हजार की जनसंख्या के लिए दो निर्वाचन क्षेत्र की वृद्धि होगी। यानी एक लाख तक की जनसंख्या वाली पंचायत समिति का क्षेत्र है तो उसमें पंद्रह निर्वाचन क्षेत्र होंगे और इससे अधिक प्रत्येक पंद्रह हजार की जनसंख्या के लिए दो निर्वाचन क्षेत्र की वृद्धि होगी। पंचायत समिति के चुनाव में वही अनुसूचित जाति, जनजाति के लिए सबके लिए जो सीटें स्थान है वो आवंटित होते हैं। पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव का दायित्व राज्य निर्वाचन आयोग में निहित किया गया है। यह पॉइंट इसमें बहुत महत्वपूर्ण है। क्या कि पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव का दायित्व किसका है? पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव कौन करवाता है? तो राज्य निर्वाचन आयोग करवाएगा। यह बहुत महत्वपूर्ण है और इसी प्रकार से परीक्षा में क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। पंचायती, पंचायत समितियों के कार्य संचालन में सामान्यतः प्रधान, उप प्रधान, विकास अधिकारी, प्रसार अधिकारी और अन्य कर्मचारी होते हैं। विकास अधिकारी जो बीडीओ होता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, तो ये कैसा पद है? ये प्रशासनिक पद है। प्रधान, तो आप देखते हैं कई जो, कई कुछ नेता होते हैं उनकी गाड़ियों के बाहर लिखा होता है प्रधान। फिर जब वो पाँच साल पूरे हो जाते हैं तो इसके पीछे वो फिर पूर्व लिख देते हैं, नाम नहीं हटेगा लेकिन नाम नहीं हटाते, अब लिख देंगे पूर्व प्रधान। वो टैग लाइन जो है वो लाइफ टाइम तक रहता है उनके, जब तक वो जीते हैं। जैसे कोई सरपंच है, एक बार सरपंच बन गया तो वो गाड़ी के आगे सबसे पहले लिखाएगा सरपंच, फिर जब पाँच साल पूरे हो जाएँगे तब लिखा देगा पूर्व सरपंच, लेकिन वो रखेगा उसको। तो वो कई आपने गाड़ियों के आगे देखा होगा प्रधान लिखा हुआ, सरपंच लिखा हुआ। तो इस बार प्रधान लिखा हुआ कहीं आपको दिखे तो आप समझ जाना कि पंचायत समिति से संबंधित है। प्रत्येक प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों के लिए एक प्रतिनिधि का चुनाव संबंधित निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता करते हैं। बाद में पंचायत समिति के प्रादेशिक क्षेत्रों से निर्वाचित प्रतिनिधि अपने में से प्रधान और उप प्रधान का चुनाव करते हैं। तो पहले जो ये चुनाव होते हैं, प्रतिनिधि का चुनाव है, वो वहाँ के मतदाता हैं वो करेंगे उस स्थानीय क्षेत्र के, और जो भी निर्वाचित प्रतिनिधि हैं वो अब अपने में से किसी एक व्यक्ति को प्रधान और किसी एक व्यक्ति को उप प्रधान चुनेंगे।
तीन चौथाई बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव द्वारा प्रधान व उप प्रधान को हटाने का अधिकार भी इन्हें प्राप्त है। तो तीन चौथाई जो बहुमत है, उसके द्वारा प्रधान और उप प्रधान को वापस हटाया जा सकता है। अधिनियम के प्रावधान के अनुसार पंचायत समिति अपने कार्य के समव्यवहार के लिए एक मास में कम से कम एक बार बैठक आयोजित करेगी। बैठक के लिए गणपूर्ति हेतु सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई की उपस्थिति निश्चित की गई है। बैठक में सभी जो प्रश्नों का विनिश्चय, उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का बहुमत से किया जाएगा। उपस्थिति कितनी होनी चाहिए, गणपूर्ति कितनी होनी चाहिए बैठक के लिए? एक तिहाई। और बहुमत से कोई भी निर्णय किया जाएगा। प्रत्येक बैठक की कार्यवाही कार्यवर्त पुस्तिका में ये पुस्तिका बनाई होती है। जैसे आपकी अपनी नोटबुक होती है, एसएसटी की अलग बुक है, तो उसमें फिर ज्योग्राफी के अलग है, हिस्ट्री के अलग है, पॉलिटिकल के अलग है। तो जैसे पुस्तिकाएँ होती है तो वैसे भी ये कार्रवाई के लिए कार्यवर्त पुस्तिका होती है, जिसमें क्या क्या कार्य किए जाएँगे, किन किन प्रश्नों बात की जाएगी, वो सब चीजें उन पर निर्धारण होता है, वो सब लिखा जाता है। पंचायत समिति के कार्य अधिनियम की द्वितीय अनुसूची में राज्य के पंचायत समितियों द्वारा किए जाने वाले निम्न मुख्य कार्यों का संकेत किया गया है। ये सारी की सारी लाइन इन्होंने ओरिजिनल एक्ट जो है एज इट इज पूरा इन्होंने छाप दिया। एज इट इज पूरा यही लैंग्वेज है जो ओरिजिनल एक्ट है, इसका डिटो कॉपी है उसकी ये। तो पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्य कौन कौन से हैं? अब ये ऊपर क्या है, अधिनियम की द्वितीय अनुसूची में पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का उल्लेख है। साधारण कर्तव्य के अनुसार पंचायत समिति के लिए वार्षिक योजना और वार्षिक बजट तैयार करना और अधीनस्थ पंचायतों की वार्षिक योजनाओं पर विचार कर उन्हें समेकित करना, वही जैसे ग्राम पंचायत से मिलता जुलता सा कार्य है ये, वार्षिक बजट तैयार करना। कृषि विस्तार को सम्मिलित करने हेतु कृषि कार्य, भूमि सुधार, मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई, पेयजल, गरीबी उन्मूलन, पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन, ग्रामीण आवास, प्राथमिक विद्यालयों सहित शिक्षा, सड़कें, बाजार, मेले, स्वास्थ्य, महिला और कमजोर वर्गों का कल्याण, सांख्यिकी, आपदा सहायता, सहकारिता और पुस्तकालय संबंधित कार्य। तो ये सब जो कार्य होते हैं ये किसके होते हैं? ये पंचायत समिति के कार्य होते हैं। तो वो ग्राम पंचायत के आपने देखे, ये पंचायत समिति के कार्य हैं। फिर है जिला परिषद। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन अर्थात पंचायती राज व्यवस्था की सर्वोच्च इकाई होती है जिला परिषद। प्रत्येक जिले में एक जिला परिषद की व्यवस्था की गई है। प्रत्येक जिले में एक जिला परिषद, तो तैंतीस जिले हैं, कितने जिला परिषद होगी? तैंतीस जिला परिषद। इसके सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष होता है। जिला परिषद ग्रामीण विकास की योजना और कार्यक्रमों के निष्पादन में पर्यवेक्षीय भूमिका निभाता है। पर्यवेक्षीय भूमिका क्या है? एक प्रकार का मॉनिटर।
जब क्लास में शिक्षक क्लास से बाहर जाता है तो एक बच्चे को मॉनिटर बना जाता है कि बेटा तुम क्लास में ध्यान रखना, कोई भी शोर करे, कोई भी आपसे बात करे तो उसका नाम बोर्ड पे लिख देना, बस कुछ नहीं करना, उसका नाम बोर्ड पे लिखना है, बाकी फिर मैं अपने आप देख लूँगा। तो ये पर्यवेक्षक की भूमिका होती है मुख्य रूप से जिला परिषद की। जो भी योजनाएँ और कार्यक्रम है उनको एग्जीक्यूट करने में किसकी भूमिका है? पर्यवेक्षक की भूमिका, कि पूरा ऑब्जर्वेशन करे, पूरा ध्यान में रखे वो। जिला परिषद पंचायत समिति और ग्राम पंचायतों तथा दूसरी ओर राज्य सरकार के बीच एक कड़ी का काम करता है। अब देखिए ये कैसे आपके क्वेश्चन बनेगा। आपका मेन उद्देश्य तो क्या है, एग्जाम क्वालिफाई करना है, तो आपके क्वेश्चन को ध्यान में रखना है, क्वेश्चन कैसे बनेगा। यहाँ हर लाइन में क्वेश्चन बन रहा है। पंचायती राज व्यवस्था की सर्वोच्च इकाई क्या है? अब पहला ही ऑप्शन है वो दे देगा नगर पालिका। अब कई बार इसी में कंफ्यूज हो जाता है बच्चा, नगर पालिका दे देगा या नगर परिषद दे देगा या दे देगा नगर निगम। तो वो क्या कहेगा कि पंचायती राज व्यवस्था की सर्वोच्च इकाई है और ए ऑप्शन में देगा नगर निगम। अब नगर निगम तो नगरीय स्वशासन से है, तो इस प्रकार से वो आपका दिमाग उसमें घुमाने का प्रयास करता है। और तो पंचायत राज व्यवस्था की सर्वोच्च इकाई है जिला परिषद, ये क्वेश्चन बन गया। प्रत्येक जिले में जिला परिषद की व्यवस्था होती है। सदस्यों का कार्यकाल कितना है? पांच साल। मुख्य भूमिका पर्यवेक्षण की, किनके बीच में कड़ी का काम करता है? तो एक तरफ पंचायत समितियाँ और ग्राम पंचायत और एक तरफ राज्य सरकार, इनके बीच में जो एक लिंक है, ये समझ लीजिए कि ये दोनों कोई तालाब हैं, ये बड़ा तालाब है राज्य सरकार और ये छोटा तालाब है पंचायत समितियाँ और ग्राम पंचायत। इन दोनों को एक नहर के द्वारा जोड़ दिया गया, तो वो नहर का नाम क्या है? उसका नाम है जिला परिषद। तो इनके बीच में कड़ी का काम करता है। अब ये क्वेश्चन बन गया आपका कि पंचायत समिति, ग्राम पंचायत और राज्य सरकार के बीच कड़ी का काम करता है, तो ए ऑप्शन में लिख के दे देगा प्रधान। तो ऐसा नहीं है कि प्रधान लिख दिया तो बस आप वो प्रधान सही हो जाएगा, उसको क्वेश्चन को पढ़िए कि पूछना क्या चाह रहे हैं। तो सही उत्तर क्या होगा? जिला परिषद। जिला परिषद प्रत्येक तिमाही में कम से कम एक बैठक आयोजित करेगी। देखिए सरपंच वाली बैठक थी पंद्रह दिन में, पंचायत समिति एक महीना, और यह है तीन महीने में एक बार। और गणपूर्ति सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई, तो ये सब में कॉमन है। गणपूर्ति को कोरम कहते हैं कि मिनिमम कितने सदस्य होने चाहिए, तो एक वन थर्ड।
और प्रत्येक बैठक की कार्यवाही कार्यवर्त पुस्तक में मुख्य कार्यपालिका अधिकारी की जो है देखरेख में अभिलिखित की जाएगी। जिला परिषद का गठन निम्न चार प्रकार के सदस्यों से मिलकर होता है। निर्धारित प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य, तो जो सदस्य डायरेक्ट निर्वाचित होकर आ रहे हैं उन क्षेत्रों से, एक तो पहले तो वही हो गए। जिला परिषद क्षेत्र से निर्वाचित लोकसभा विधानसभा सदस्य, तो उस सदस्य उस क्षेत्र से जिला परिषद अब चूँकि पूरे क्या है, जिला स्तर पे है, तो वहाँ लोकसभा के सदस्य भी आएँगे और वो संपूर्ण विधानसभा के सदस्य भी आ गए। राज्यसभा के सदस्य उस क्षेत्र से, उस जिले से कोई भी राज्यसभा का सदस्य भी, मेंबर भी अगर कोई बना है तो वो भी इसका मेंबर होगा, किसका, जिला परिषद का। और समस्त पंचायत समितियों के प्रधान, तो ये होते हैं इसके सदस्य। नेक्स्ट है उपयुक्त ख, ग और घ, यानी ख, ग और घ में जो भी सदस्य हैं, यानी लोकसभा और विधानसभा के, और जो उस जिले से कोई राज्यसभा का सदस्य भी निर्वाचित हुआ है उस क्षेत्र का, और पंचायत समितियों के प्रधान, इन तीनों को जिला प्रमुख या उप जिला प्रमुख के निर्वाचन और उनको हटाए जाने के सिवाय, भाई जिला परिषद का प्रमुख कौन होता है, जिला प्रमुख या उप जिला प्रमुख, तो इनका निर्वाचन या हटाए जाने के सिवाय इनको मत देने का अधिकार होगा। यानी इनको हटाना या निर्वाचन में इनका कोई अधिकार नहीं है, लेकिन मत देने का इनको अधिकार होता है। चार लाख तक की जनसंख्या के लिए किसी जिला परिषद क्षेत्र में सत्रह निर्वाचन क्षेत्र और उससे प्रत्येक अतिरिक्त एक लाख या उसके भाग की जनसंख्या के लिए दो क्षेत्रों की बढ़ोतरी की जाएगी। तो पंचायत समिति में आपने देखा एक लाख तक की जनसंख्या के लिए थे सदस्य, इसमें चार लाख तक की जनसंख्या के लिए किसी जिला परिषद में सत्रह निर्वाचन क्षेत्र होंगे। फिर उससे अतिरिक्त एक लाख या उसकी भाग की जनसंख्या के लिए दो क्षेत्रों की बढ़ोतरी की जाएगी। फिर ये बाकी जैसे S C, S T, O B C, पिछड़ा वर्ग, महिलाओं के लिए इनके अनुसार जो वो नियमानुसार और जो चक्र के अनुसार आरक्षण होता है वो होगा। जैसे आप देखते हैं कई बार आपने सुना होगा कि इस बार महिला कोटे की सीट है, इस बार इस महिला कोटे के अंदर भी इस जाति की सीट है कैटेगरी की, जैसे एस सी, एस टी इनके अनुसार या ओबीसी, तो वो भी आप देखते हैं कि तो उस सीट पे वो ही खड़ा हो सकता है, कोई दूसरा व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता।
जिला परिषद के प्रत्येक प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में से एक प्रतिनिधि का निर्वाचन संबंधित क्षेत्र के मतदाता करते हैं। यानी जिला परिषद के प्रत्येक प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र से एक प्रतिनिधि का निर्वाचन संबंधित क्षेत्र के मतदाता करते हैं। बाद में प्रादेशिक क्षेत्रों के निर्वाचित प्रतिनिधि अपने में से जिला प्रमुख और उप जिला प्रमुख का चुनाव करते हैं। वही सेम सिस्टम है। पहले कौन चुनेगी? जनता। अब उन्होंने मेंबर चुन लिए कि साहब ये ये सदस्य हैं, उन्होंने निर्वाचित करके भेज दिए। अब वो अपने में से क्या करेंगे? किसी को जिला प्रमुख और उप जिला प्रमुख चुन लेंगे। ये स्थिति विधानसभा के चुनाव में है, ये स्थिति लोकसभा के चुनाव में है। लोग एमएलए चुनते हैं, वही एमएलए जो, जिस पार्टी का बहुमत होती है, बहुमत होता है, वो अपने में से एक व्यक्ति को सीएम चुन लेते हैं। और वैसे ही एमपी का चुनाव होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तो एमपी जो है वहां जिस पार्टी का बहुमत होता है वो अपने में से एक व्यक्ति को क्या चुन लेते हैं? पीएम, प्रधानमंत्री। तीन बटा चार बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव द्वारा जिला प्रमुख और उप जिला प्रमुख को हटाने का अधिकार है। देखिए सब में जो हटाने का प्रावधान है वो तीन बटा चार बहुमत है। एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी, सहायक अभियंता, लेखा अधिकारी और अन्य कर्मचारी भी जिला परिषद के प्रशासन तंत्र के रूप में कार्यों को निष्पादित करते हैं। जिला परिषद चुनाव के आयोजन का दायित्व राज्य निर्वाचन आयोग में निहित है। जिला परिषद के जो चुनाव हैं ये कौन करवाता है? ये भी राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखिए इसमें जो भी चैप्टर अभी हम पढ़ रहे हैं इसमें इस तरह की जो लाइन है वो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होती है। सार क्या है इस चैप्टर का? तो अब जैसे ये है तीन बटा चार बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव द्वारा जिला प्रमुख व उप जिला प्रमुख को हटाने का अधिकार भी इनको प्राप्त है। तो अब एक क्वेश्चन बन गया कि कितने बहुमत से जो है अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा कितना बहुमत चाहिए? तो तीन बटा चार। तो और जिला परिषद चुनाव के आयोग का दायित्व राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है, यह आपसे पूछ सकता है। प्रत्येक जिला परिषद अधिनियम में विनिर्दिष्ट विषय समूह में से प्रत्येक के लिए पांच स्थायी समितियों का गठन करेगी। आवश्यकता होने पर अन्य विषयों के लिए भी समिति का गठन कर सकेगी। यह अधिकार है जिला परिषद को। राज्य सरकार प्रत्येक जिला परिषद के लिए पांच सदस्यीय सतर्कता समिति का गठन कर सकती है, जो संबंधित जिला परिषद के कामकाज, योजनाओं और अन्य क्रियाकलापों का पर्यवेक्षण करेगी। राज्य सरकार स्वयं भी कर सकती है। जो जिला परिषद क्या कर रहा है उसके ऑब्जर्वेशन के लिए भी एक समिति बना सकती, बना सकती है। पांच सदस्यीय सतर्कता समिति, यानी जो सतर्क रहने का काम करती है कि ये क्या काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं।
और कहीं भी जैसे मान लीजिए कोई ऑफिस है या जैसे कोई गाड़ी का शोरूम ही है और वहां पर जैसे गाड़ियां वगैरह साफ होती है, गाड़ियों की धुलाई होती है, सर्विस सेंटर है, तो वहां भी आप कभी भी देख लेना। जैसे मान लीजिए एक बहुत बड़ा शोरूम, मान लीजिए कोई हीरो होंडा, हीरो या होंडा का कोई भी शोरूम है, तो जहां सर्विस होती है, तो अब जहां उस होंडा का जो शोरूम होगा पूरा उसका बना होगा, उसमें मान लीजिए पचास कर्मचारी हैं जो कि काम करते हैं। अब किसी काम गाड़ी का धोने का है, कोई उसकी सर्विस करता है, कोई ऑयल डालता है, तो वहां एक व्यक्ति उनके ऑब्जर्वेशन के लिए होता है और जिसका व्यवहार भी सही होता है, वो ये ध्यान में रखता है कि कोई व्यक्ति काम कर रहा है या नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, या जैसे मान लीजिए बातें ज्यादा करने लगे आपस में दो जने और काम पे कम ध्यान है, तो ये फटाफट उनको बोलेगा कि काम करो, मतलब इस तरीके से बोलेगा कि उनको बुरा भी ना लगे और सबको लाइन में रखता है कि हाँ सब लगातार काम करते रहें। तो इस तरह का जो एक व्यवहार कुशल व्यक्ति होता है उसको रखा जाता है। उसका काम क्या है? ऑब्जर्वेशन का। उसके लिए सबसे ज्यादा योग्यता चाहिए। तो ये चीजें हैं। अब आता है जिला परिषद के कार्य। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की तृतीय अनुसूची के अनुसार जिला परिषद के कार्य इस प्रकार हैं। साधारण कार्य के रूप में जिले के आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय के लिए योजनाएं तैयार करना और आगामी बिंदुओं में सम्मिलित विषयों के संबंध में योजनाओं का समन्वित क्रियान्वयन करना। तो वही जो बेसिक से काम है, जिले के लिए आर्थिक विकास के लिए, सामाजिक न्याय के लिए योजनाएं वगैरह तैयार करना। तो कुछ बेसिक से काम होते हैं, जैसे ग्राम पंचायत के थे और पंचायत समिति के थे, वैसे जिला परिषद के हैं। कृषि उत्पादन में वृद्धि और विकसित कृषि पद्धतियों और समन्वित समुन्नत कृषि उपकरणों के उपयोग को बढ़ावा देना, कृषि मेलों का आयोजन और कृषकों का प्रशिक्षण। पच्चीस सौ एकड़ तक के लघु सिंचाई, भूजल सौर संरक्षण और जल विभाजक विकास के कार्यक्रम और बागवानी के लिए फलों और सब्जियों की खेती। जिला परिषद और पंचायत समितियों के क्रियाकलापों से संबंधित आंकड़ों का प्रकाशन और अन्य सूचनाओं के साथ समन्वय उपयोग। ग्रामीण विद्युतीकरण को बढ़ावा देना, यह कनेक्शन और आपूर्ति का पर्यवेक्षण करना, ये मृदा संरक्षण, ये पशु चिकित्सालय की व्यवस्था, डेयरी उद्योग और कुक्कुट पालन, सुअर पालन, मत्स्य पालन को बढ़ावा देना, घरेलू और कुटीर उद्योग के पारंपरिक कुशल व्यक्तियों की पहचान और घरेलू उद्योग का विकास करना। फिर ये ग्रामीण सड़कें, ग्रामीण पुल इत्यादि का निर्माण और रख रखाव और ये संपर्क सड़कों की पहचान करना, और ये सामुदायिक और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना और रख रखाव, प्रतिरक्षीकरण, टीकाकरण के कार्यक्रम, ये परिवार कल्याण और मातृत्व व शिशु स्वास्थ्य क्रियाकलाप, अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के बच्चों को छात्रवृत्तियां, पुस्तकें इत्यादि के क्रय के लिए अनुदान और शिक्षा सुविधाओं का विस्तार, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम को प्रभावी रूप से संचालित करना, समाज सुधार संबंधित विभिन्न कार्य क्रियाकलापों का संचालन, उच्च प्राथमिक विद्यालय की स्थापना, प्रौढ़ शिक्षा और पुस्तकालय सुविधाओं का कार्य इत्यादि।
तो ये सब जो काम है, ये किसके काम जो होते हैं, ये जिला परिषद के होते हैं। तो आज हम इसमें इतना ही पढ़ेंगे। और देखिए, इसमें इतना मटेरियल इन्होंने दे रखा है, पूरा एज it is पूरा एक्ट का एक्ट ही छाप दिया। इससे बाहर आपका कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। चाहे REET का आ जाए, चाहे फर्स्ट ग्रेड का हो, चाहे कोई सा भी भर्ती परीक्षा हो, इनसे और इनमें जो मैटर लिखा हुआ है, जैसे मान लीजिए जो भी पहले की क्लास हुई है, आठवीं की या नौ, आठवीं क्लास की या सातवीं की कोई भी, और इनसे हटके कुछ जैसे कहीं कुछ लिख रखा हो तो सही यही मानना है जो इन क्लासों में चल रहा है, क्योंकि ये पूरा एज it is act है ओरिजिनल जो है। तो कोई भी किसकी कितनी बैठक है, कहाँ क्या है तो सब चीज इनको ही सही मानना है जो अभी नाइन्थ क्लास में चल रहा है। और इसमें से बाहर आपका क्वेश्चन कुछ नहीं बनता, चाहे आरएस का पेपर ही क्यों ना बना दे तो भी उसका क्वेश्चन स्थानीय स्वशासन का बनाएगा तो इसी में से ही बनाएगा। बाकी जैसे संविधान में कौन से आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है तो वो एक अलग चीज है, आर्टिकल अलग से देखने होंगे। बाकी मटेरियल जो है कंटेंट, वो इसमें से बाहर आपका कुछ नहीं बनता, इतना डिटेल में इन्होंने दे रखा है। तो एक क्लास और होगी और उसमें ही आपका फिर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की क्लास में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।